आज करेंगे fractional function के कुछ क्वेश्चंस को। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन कुछ इस तरह दिया गया है, x greatest integer of x minus x square minus five greatest integer x plus five of x less than zero. ये हमें एक इनइक्वलिटी दी गई है और यहाँ पर x की वैल्यूज़ को निकालना है। सोल्यूशन चाहिए x के कितने वैल्यूज़ यहाँ पर जो है मिलेंगे, x belongs to what. तो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे? देखिए हमें पता है कि जो fractional function होता है उसको कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं। Then यहाँ पर हमें क्या दिया गया, ग्रेटेस्ट इंटीजर function. तो ग्रेटेस्ट इंटीजर function को जो है हम लोग यहाँ पर अगर इसको देखें, अगर इसको यहाँ पर लेके चले जाएं तो क्या आएगा, x minus fractional function x, ये कुछ इस तरह बन जाएगा। अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर function को हम आ, आ, fractional function में चेंज करना चाहें तो कुछ इस तरह से कर सकते हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें जो fractional function में अगर कोई भी इक्वेशन दिया होता है तो हमें उसकी कुछ वैल्यू पता होती है कि इसकी वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में आएगी, तो थोड़ा सा एक लिमिटेड रीजन मिल जाता है। और जब ग्रेटेस्ट इंटीजर function होता है तो उसमें हमें नंबर ऑफ़ इंटीजर्स मिलते हैं, ढेर सारे इंटीजर्स। तो थोड़ा सा जो है लेवल छोटा करने के लिए हम लोग इसको fractional function में चेंज कर लिए। अब नेक्स्ट इसको सॉल्व करते हैं। क्या होगा, यहाँ पर जहाँ पर ग्रेटेस्ट ग्रेटेस्ट इंटीजर function है वहाँ पे fractional function वाला टर्म रख देंगे। इस तरह से क्या आ जाएगा, x x minus fractional function of x minus x square minus of five x minus fractional function of x plus five of x, कुछ इस तरह से हो गया। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, x square minus x fractional function of x minus x square minus five x plus five fractional function x plus five x less than zero. यहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ टर्म्स कट जाएंगे, जैसे कि फाइव एक्स से फाइव एक्स कट गया और यहाँ पर जो हो गया एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, तो हमारा टोटल बचा क्या, यहाँ पर बच गया, पहले प्लस वाला टर्म लिख लेते हैं, five of fractional function x minus x fractional function x less than zero. अब यहाँ पर आप देख रहे हैं fractional function वाला जो टर्म है वो कॉमन है, तो इसको कुछ इस तरह से लिख लेते हैं कॉमन करके, आ जाएगा five of minus x less than zero. ये हमारे पास बहुत ही सिंपली सिंपल टर्म में आ गई इनइक्वलिटी। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, हमें देखिए पता है कि ये जो है ये वैल्यू आएगी आपकी, ये ज़ीरो से वन के बीच में आएगी, यहाँ पर ज़ीरो वैल्यू मिलती है और वन वन तक नहीं हम लोग पहुँच पाते, बस जैसे point nine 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 one तक नहीं पहुँचते हैं। देन ये क्या हुआ, इसका मतलब इसका मतलब ये जो fractional function होगा ये ऑलवेज भी पॉजिटिव होगा, बट ज़ीरो भी वैल्यू आएगी, लेकिन ये पॉजिटिव ही होगा। तो यहाँ पर जब भी इनइक्वालिटी में पॉजिटिव कोई होता है कोई टर्म, तो उससे इनइक्वालिटी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसको हटाने के बाद भी। तो हम लोग इसको चाहें तो कुछ इस तरह से हटा के भी लिख सकते हैं। इसको हटा देंगे, केवल हम इसी टर्म को लेकर सॉल्व करेंगे। और बस केवल यहाँ पर एक ये ध्यान देने वाली बात होगी कि यहाँ पर देख रहे हैं आप एक्स की वैल्यू, fractional function की वैल्यू ज़ीरो आएगी, तो हमें यहाँ पर केवल नेगेटिव वैल्यूज चाहिए, ज़ीरो से छोटी, ना कि ज़ीरो। तो यहाँ पर जिस जिस एक्स की वैल्यूज़ पे इसकी वैल्यू ज़ीरो आती है fractional function की, उसको नहीं लेना है। तो fractional function की वैल्यू ज़ीरो कब आती है? ज़ीरो आती है जब एक्स की वैल्यू ज़ीरो हो या वन हो, टू हो, थ्री हो, या same as minus three, minus two, minus one and so on, minus infinite तक, और यहाँ पर प्लस इनफाइनाइट तक। तो क्या होता है, ऑल इंटीजर्स जितने भी होते हैं, पॉजिटिव इंटीजर हो, नेगेटिव इंटीजर या न्यूट्रल इंटीजर हो, जब एक्स की वैल्यू मतलब जेड होती है, इसको इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो उस एक्स की वैल्यू पर इसकी वैल्यू ज़ीरो आएगी, तो बस हमें यही नेगलेक्ट करना होगा इस आंसर में से जब इसकी एक्स की वैल्यू निकालेंगे। देन क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व करेंगे क्या आएगा, एक्स आ जाएगा। यहाँ पर जब आप एक्स को इधर ले जाएंगे तो आएगा एक्स ग्रेटर देन फाइव। तो हमें क्या वैल्यू चाहिए, तो यहाँ से क्या लिख सकते हैं, इसकी एक्स की वैल्यू एक्स बिलोंग्स टू लिखेंगे, फाइव नहीं ले सकते हैं तो यहाँ पर ओपन ब्रैकेट फाइव से लेकर इनफाइनाइट, फाइव से कोई भी बड़ी वैल्यू लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जितने भी नेचुरल नंबर्स आएंगे फाइव से बड़े कितने जो जो पॉजिटिव इंटीजर्स ही आएंगे, उन सभी को नेगलेक्ट करना है, माइनस ऑफ जेड। या इस तरह से भी लिख लिख सकते हैं चाहें तो फाइव से इनफाइनाइट माइनस ऑफ फाइव के बाद कौन सा नंबर आएगा आपका, फाइव के बाद आएगा सिक्स आएगा, सेवन आएगा, एट आएगा एंड सो ऑन। यहाँ पर कुछ इस तरह से भी इस आंसर को लिख सकते हैं। तो ये आपका इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देन इस इक्वेशन का जो हमने आंसर निकाला था ये कुछ इस तरह से हो जाएगा कि हम x की कोई भी वैल्यू ले सकते हैं फाइव से बड़ी वैल्यूज़ को एक्सेप्ट इंटीजर वैल्यूज़, तो ये इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरह से है, greatest integer of x plus greatest integer of x plus one by two equals to greatest integer of two x. यहाँ पर हमें x की वैल्यूज़ को निकालना है कि x की क्या क्या वैल्यूज़ होंगी। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हमें इसको प्रूफ करना है कि ये वाला टर्म और ये वाला टर्म इक्वल होगा। तो पहले एल एच एस लेके चलते हैं, तो थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। जैसे कि हमें फार्मूला पता है कि fractional function of x equals to होता है x minus greatest integer x. तो अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर को इसमें चेंज करना चाहें तो क्या आ जाए, x minus fractional function of x.
तो और अगर x को चेंज करना चाहें तो क्या होगा, x को अगर आप चेंज करते हैं तो वो कुछ इस तरह से आ जाएगा, greatest integer of x plus fractional function of x. तो क्या करेंगे हम, थोड़ा सा इसमें चेंजिंग करेंगे, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर में लिख देंगे प्लस यहाँ पर जो x है, x को हम लोग ये लिख सकते हैं, तो यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख देंगे, greatest integer of x fractional function of x plus one by two, और ये यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर function. तो देखिए क्या होता है, जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर function में कोई भी इंटीजर वैल्यू होती है, जैसे कि क्या है, जैसे कि मान लीजिए कोई ग्रेटे, ग्रेटेस्ट इंटीजर function है, ये कोई एक फंक्शन दिया हुआ है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कोई कुछ इस तरह का नंबर है, जेड नंबर है, जो कि हमेशा जो आ रहा है या तो ज़ीरो आ रहा है, वन आ रहा है, टू आ रहा है, थ्री आ रहा है, या minus three, minus two, minus one, कुछ भी, ये यहाँ तक इनफाइनाइट तक हो सकता है, यहाँ पर माइनस इनफाइनाइट तक। तो क्या कर सकते हैं हम लोग, उसको, उस नंबर को हम लोग बाहर निकाल सकते हैं। और बाहर कैसे निकालेंगे, मतलब कुछ उसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, z plus यहाँ पर एफ एक्स, ये कुछ इस तरह से हम लोग इसको लिख सकते हैं। तो सेम एज आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये, ये फंक्शन ही तो दिया हुआ है, एक कोई फंक्शन है ये, और इसको मान लेते हैं z। तो ये जो z है ये है ग्रेटेस्ट इंटीजर function, ये क्या आती है इसकी वैल्यू, यही तो आती है, वन से two, one two three infinite, या ज़ीरो या minus three minus two minus one से लेकर माइनस इनफाइनाइट। तो इसको क्या कर सकते हैं हम लोग, इस फंक्शन को जो है हम लोग बाहर निकाल सकते हैं। क्या आ जाएगा, greatest integer of x plus greatest integer of x plus of, ये इसको कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, fractional function of x plus one by two. ये थोड़ा सा सिंप्लीफाई होके आ गया, इसको जो है इस तरह से लिख लेंगे, प्लस ऑफ ये कुछ इस तरह से हो गया। अब नेक्स्ट इसके बाद थोड़ा सा इस पर देखते हैं ये क्या आएगा। इसकी वैल्यू अगर हमें पता चल जाए तो, क्योंकि हमें इसको किसके अकॉर्डिंग दिखाना है, इसको यहाँ पर इसके इक्वल लेके आना है, तो थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करते हैं। इसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या कर सकते हैं, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं fractional function है, इसकी वैल्यू ऑलवेज भी ज़ीरो से वन के बीच में आएगी, ठीक है, और ये प्लस वन बाई टू। तो अगर इस पूरे को हम देखें तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, वन बाई टू आएगी, zero plus one by two, और जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी वो आएगी थ्री बाई टू, मतलब कुछ इस तरह से, ठीक है। तो अगर कोई भी ग्रेटेस्ट इंटीजर function होता है, जब आप वन बाई टू से बड़ी वैल्यू रखेंगे, जैसे कि हम मान लेते हैं कोई ग्राफ बनाते हैं, ये मान लेते हैं पॉइंट वन बाई टू है, ये पॉइंट थ्री बाई टू है, तो जैसे ही आप वन बाई टू का क्या मतलब पॉइंट फाइव और थ्री बाई टू का मतलब वन पॉइंट फाइव, तो जैसे ही आप लोग पॉइंट फाइव वैल्यू रखेंगे क्या आएगी वैल्यू, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर का फंक्शन हम लोग बना रहे हैं और ये यहाँ पर एक्स की वैल्यू दी गई है, तो क्या आएगा, जैसे ही आप लोग पॉइंट फाइव रखेंगे तो वैल्यू ज़ीरो आएगी, ठीक है। ये वैल्यू जो आएगी आपकी ये ज़ीरो आएगी, यहाँ पर बना रहे हैं ज़ीरो आएगी। और जैसे ही आप लोग वन पर पहुँचेंगे, अब वन पॉइंट फाइव तो बीच में कहीं वन भी होगा, जैसे ही आप वन पर पहुँचेंगे तो वन पर वैल्यू वन आने लगेगी। अगर यहाँ पर कहीं वन है तो ये कुछ वैल्यू यहाँ पर आने लगेगी, ठीक है। और इसके बाद जो है थ्री बाई टू क्या वन पॉइंट फाइव, तब पर भी वैल्यू वन होगी। ये ऐसे फंक्शन चलता चला जाएगा। तो अब क्या करें, ये तो हमें पता चल गया कि इसकी वैल्यू क्या आएगी। अब यहाँ पर ये हो गया कि जब ये जो फंक्शन था fractional function of x plus one by two, जब इसकी वैल्यू वन बाई टू से लेकर के वन तक होगी, वन बाई टू से लेकर के वन तक होगी, तब इसकी वैल्यू क्या आएगी। अगर ये पूरा ग्रेटेस्ट इंटीजर वाला देखें, ये मान ले रहे हैं इसकी वैल्यू कुछ टी मान ले रहे हैं, इसकी वैल्यू टी है, तो इसकी क्या वैल्यू आएगी, इसकी वैल्यू आएगी ज़ीरो, ठीक है। इसकी वैल्यू मान लेते हैं हम लोग, ये पूरा जो है ये टी दिया हुआ है कुछ, ये टी है, तो ये तो पहली कंडीशन हम मान लिए, ये पहली कोई कंडीशन थी। अब अगर सेकंड कंडीशन जाएँ, सेकंड कंडीशन, सेकंड कंडीशन क्या होगी, अगर ये जो पूरा फंक्शन दिया था, अगर इसकी वैल्यू फिर दूसरी जो वैल्यू आएगी वो वन से लेकर के थ्री बाई टू तक रहेगी, तो इस इंटरवल में टी की वैल्यू क्या आएगी, टी की वैल्यू आएगी वन इस पूरे फंक्शन की। तो अब ये दो कंडीशंस हमारे पास आ गई, तो अब इन दोनों कंडीशन को हम थोड़ा सा अलग करके लिख लेते हैं। जैसे पहली कंडीशन क्या थी, जब वन बाई टू से लेकर के वन तक के बीच में होती है इसकी वैल्यू, मतलब कि अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करने के माइनस वन बाई टू से अगर हर टर्म में डिवाइड कर दें, माइनस में कर दें तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे one by two minus one by two होगा लेस देन, और यहाँ पर इस तरह से हो जाएगा कुछ, ठीक। और तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पर आ जाएगा fraction function x less than one minus one by two का मतलब वन बाई टू, कुछ इस तरह। सेकेंड वाली जो हमारे पास कंडीशन थी वो क्या थी, वो ये वाली थी, तो सेम एज इसको जो है fractional function बताने के लिए वन बाई टू से हर टर्म में जो है माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, one minus one by two मतलब one by two less than or equals to fraction function of x less than, और थ्री बाई टू में से वन बाई टू हटाएंगे तो क्या आ जाएगा वन, कुछ इस तरह से बन गया। अब ये दोनों कंडीशंस आ गई, और ये हमारा जो था हमने इसको जब सॉल्व किया था, आप देख रहे हैं ये जो हमने इसको सॉल्व किया था तो ये कुछ इस तरह का आ रहा था। तो इन दोनों कंडीशन में टी की पहली पहली कंडीशन में टी की वैल्यू ज़ीरो आ रही थी और दूसरी कंडीशन में टी की वैल्यू वन आ रही थी। जब टी की वैल्यू ज़ीरो आ रही होगी तो ये जो एल एच एस है आपका ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, टू एक्स प्लस ज़ीरो मतलब टू ऑफ एक्स पहली कंडीशन के लिए, और दूसरी कंडीशन के लिए जब आप वन रखेंगे तो वन पे क्या आ जाएगी value, two greatest integer of x plus one. तो इसको लिख लेते हैं हम लोग अलग करके। यहाँ पर पहली कंडीशन के लिए जो आपका एल एच एस था ये आ रहा था टू ऑफ़ एक्स और दूसरी कंडीशन के लिए आपका एल एच एस आ रहा था टू एक्स प्लस वन। अब हमारे पास आर एच एस बचा। आर एच एस दोनों कंडीशन में क्या दिया हुआ है हमें? यहाँ पर जो है हमें दिया गया है greatest integer of two x, ठीक। तो यहाँ पर ये है। तो अब ये तो हमें फाइनल वैल्यू मिल गई इसकी L H S R H S की। अब इसके बाद आर एच एस को इसी टर्म में लाने की कोशिश करते हैं, तभी हमें ये प्रूफ मिलेगा। तो क्या था, हमें ये पता है कि जब भी एक्स होता है तो एक्स की वैल्यू अगर कुछ इस तरह से भी चाहें तो लिख सकते हैं, x plus fraction function of x, ये कुछ इस तरह से लिख सकते हैं हम लोग इसको। ये हमने एक्स की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दी, सेम एज इस तरफ भी यही करेंगे। ये दोनों कंडीशन हमारे साथ चल रही हैं साथ साथ। यहाँ पर हो गया x plus fraction function of x, इस तरह से। अब इसको हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं, सिंप्लीफाई करेंगे थोड़ा सा तो ये आ जाएगा, ये fractional function है, ग्रेटेस्ट इंटीजर function है, ये आ जाएगा सेम एज यहाँ पर, ठीक। अब आपको पता है जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर वाली वैल्यू होता है, कोई फंक्शन होता है, तो उसको हम लोग बाहर भी लिख सकते हैं, तो इसको हम लोग कुछ बाहर इस तरह से भी लिख सकते हैं, और ये प्लस में, और ये आ गया आपका, ये वाला अलग हो जाएगा, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर में रहेगा, इसके ऊपर से ग्रेटेस्ट इंटीजर हट जाएगा, कुछ इस तरह से। और यहाँ पर सेम, ठीक। अब क्या करना है हमें, हमें इस इंटरवल के अकॉर्डिंग चलना है। ये जो हमने इंटरवल निकाला था, क्या है, जब भी आप देखें ये ये हमारा fractional function आ रहा है लास्ट में, तो जब भी अब हमें टू ऑफ fractional function मिल गया, तो अगर इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दें क्या आ जाएगा, यहाँ पर अगर टू से मल्टीप्लाई कर दो आप हर तरफ तो ये टू बाई टू ही रहेगा, और ये इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी वन, ठीक। और यहाँ पर अगर आप टू से मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ पर आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा one, one by two into two मतलब वन, कुछ इस तरह से। और यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर भी टू से मल्टीप्लाई किया है हमने तो ये आ जाएगा टू, ठीक। तो अब आप हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसकी वैल्यू रख देंगे। देख रहे हैं आप, जब भी ज़ीरो से वन के बीच में होगी कोई वैल्यू और वो ग्रेटेस्ट ग्रेटेस्ट इंटीजर मिली हुई है, वन तक नहीं है, ज़ीरो से वन तक रखेंगे, इसकी वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो ही तो आएगी। Two of greatest integer x plus zero, और यहाँ पर जो आएगा two of greatest integer x plus, इसकी वैल्यू क्या आ रही है इस इंटरवल में, वन से लेकर के टू तक। जैसे ही आप वन से बड़ी कोई वैल्यू रखते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर में, लेकिन टू से छोटी रखते हैं तो क्या आती है वैल्यू, वन ही तो आती है, ये वन। तो अब आप देख रहे हैं यहाँ पर ये एल एच एस इस साइड का और ये आर एच एस इस साइड का, फर्स्ट कंडीशन के लिए, ये सेकंड कंडीशन के लिए। तो देख रहे हैं आप दोनों सेम है तो ये हमारा जो है इक्वेशन प्रूफ हो जाएगा। तो ये जो हमने इक्वेशन लिया था, ये इक्वेशन हमारा प्रूफ हो गया। इस तरह से हम इन टाइप के क्वेश्चंस को करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें ये दिया गया है, तीन तरह के फ़ंक्शंस दिए गए हैं। Cos of fractional function x, ये fractional function का कर्व है और ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है। सेम एज दूसरा वाला भी टेन के टर्म में है और यहाँ पर केवल fractional function of tan x. इन तीनों फ़ंक्शंस की हमें domain और range find out करनी है कि domain क्या होगी और range क्या होगी। तो तीनों कंडीशन को एक एक करके समझेंगे। पहली कंडीशन क्या है? Cos of fractional function of x. तो आप देख रहे हैं यहाँ पर x की वैल्यू के लिए कोई बाउंडेशन नहीं है, आप यहाँ पर x की कोई भी वैल्यू रख सकते हैं। तो जो domain रहेगी वो आएगी रियल वैल्यूज़। ठीक, अब यहाँ पर हमें range find out करना था। Range के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये fractional function में है, ये fractional function में है। तो fractional function में क्या होता है, जब भी कोई fractional function में वैल्यू दी होती है वो ज़ीरो से वन के बीच में लाई करती है। मतलब ये जो होता है ये वैल्यू आती है आपकी, ये ऑलवेज भी ज़ीरो टू वन। तो जब हम ये कॉस में कोई वैल्यू रखेंगे तो कॉस की क्या वैल्यू आएगी, या तो कॉस ज़ीरो आएगा या तो कॉस वन आएगा, इसी के बीच में कोई वैल्यू आएगी। और जब कॉस ज़ीरो की वैल्यू आप जानते हैं, कॉस ज़ीरो की वैल्यू जो आती है वैल्यू वो होती है वन, और कॉस वन की वैल्यू कुछ होगी, कॉस वन हम लिख लेते हैं। ठीक, अब इसका थोड़ा Graph देख लेते हैं कॉस का। कॉस का आप जानते हैं Graph कुछ इस तरह से बनता है। ये यहाँ पर होता है हमारा पाई बाई टू, यहाँ पर जो है पाई होता है, और ये थ्री पाई बाई टू और ये टू पाई। तो पाई बाई टू का मतलब क्या है, पाई बाई टू की वैल्यू, पाई की वैल्यू क्या होती है, three point one four by two, मतलब इसकी वैल्यू क्या आएगी, वन से जस्ट कोई बड़ी वैल्यू आएगी, मतलब वन पॉइंट समथिंग कुछ वैल्यू होगी। मतलब वन जो होगा वन यहाँ पर कहीं होगा। तो जैसे ही आप वैल्यू वन रखेंगे और ये वन आ रही है, जैसे ज़ीरो रखेंगे आप वैल्यू वन आ रही है, लेकिन जब वन रखेंगे तो ज़ीरो वन से वैल्यू छोटी ही आएगी। मतलब ये जो वैल्यू होगी वन पर, जो कॉस वन की वैल्यू आप निकालेंगे ये लेस देन वन ही आएगी, मतलब कि वन से कोई छोटी वैल्यू आएगी। तो क्या होगा, जब भी आप यहाँ पर ग्रेटेस्ट इंटीजर में कोई भी वैल्यू रखते हैं वन से लेकर और या फिर वन से छोटी हो वैल्यू या फिर वन हो मैक्सिमम वैल्यू, तो जब भी आप वन से छोटी वैल्यू रखेंगे तो वैल्यू आएगी ज़ीरो। ठीक, और जैसे ही आप वन पर पहुँचेंगे वन पर वैल्यू आएगी वन, तो इसकी दो ही वैल्यूज़ मिलेंगी। तो इसका अगर हम range निकलना चाहें तो range केवल इस तरह से लिख लेंगे करली ब्रैकेट्स के अंदर, या तो ज़ीरो या तो वन, ये इस फंक्शन की range हो जाएगी।
अब यहाँ पर नेक्स्ट फंक्शन हमारे पास कुछ इस तरह का था। यहाँ पर हमें domain find out करनी है सेम और range find out करनी है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं domain में क्या रख सकते हैं हम लोग, यहाँ पर x की क्या क्या वैल्यू आ सकती है। आप x की कोई भी वैल्यू अगर रखेंगे यहाँ पर रियल वैल्यूज़ में कोई भी वैल्यू रखेंगे तो ऑलवेज भी ये जो फ्रैक्शन में है तो इसकी वैल्यू ऑलवेज भी ज़ीरो से वन के बीच में आएगी। तो आप जानते हैं जो टैन का Graph होता है वो कुछ इस तरह का होता है। यहाँ पर ये पाई बाई टू, यहाँ पर ये थ्री पाई बाई टू और यहाँ पर फाइव पाई बाई टू, यहाँ पर ये वैल्यू जो होती है पाई, यहाँ पर ये ज़ीरो। तो और ये pi by two, pi by two की वैल्यू क्या आती है, लगभग आती है three point one by four होती है पाई की वैल्यू। आप इसका बाई टू करेंगे मतलब वन पॉइंट फाइव सेवन, और हमें क्या वैल्यू मिलेगी ज़ीरो से वन के बीच में ऑलवेज भी। तो आप देख रहे हैं ज़ीरो से वन के बीच में ये फंक्शन जो है आ, सही है बिल्कुल एकदम, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है कि कोई इनफाइनाइट वैल्यू आ रही है या कुछ भी आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। तो आप यहाँ पर जो domain रख सकते हैं, domain तो कुछ भी रख सकते हैं, ऑल रियल वैल्यूज़, कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप कोई वैल्यू नहीं रख सकते हैं। ठीक, अब यहाँ पर हमको range find out करनी है। range के लिए क्या करेंगे, जैसे आपको पता है यहाँ इसकी वैल्यू हमेशा ज़ीरो से वन के बीच में मिलेगी, तो जब भी आप इसका टेन लेंगे, टेन की क्या वैल्यू मिलेगी, टेन ज़ीरो मिलेगा या तो टेन वन मिलेगा, यही दोनों वैल्यूज़ के बीच में इसकी कोई वैल्यू मिलेगी। टेन ज़ीरो पर तो वैल्यू ज़ीरो है, टेन ज़ीरो पर इसकी वैल्यू ज़ीरो है, और टेन वन पे क्या मिलेगा, टेन वन पर यहाँ पर कोई वैल्यू मिलेगी, तो वन है। और हमें देखिए ज़्यादातर वैल्यूज़ के बारे में क्या पता होता है, हमें या तो पाई बाई फोर की वैल्यू के बारे में पता है, पाई बाई फोर जो इसके बीच में कहीं होगा, तो मान लेते हैं जो टेन पाई बाई फोर की वैल्यू हमें मिलती है वो वन होती है। पाई बाई फोर का मतलब क्या, three point one by four by four, तो आप देखें इसकी वैल्यू ज़ीरो पॉइंट समथिंग कुछ होगी, मतलब ये जो है वन से डाउन ही होगा कहीं, यहाँ पर कहीं पाई बाई फोर होगा। तो वन पर जो वैल्यू मिलेगी वो ऑलवेज भी वन पॉइंट समथिंग कोई वैल्यू होगी, मतलब ऑलवेज भी वन से बड़ी ही होगी। तो ये जो वैल्यू मिलेगी ये वन पॉइंट समथिंग मान लेते हैं वन पॉइंट थ्री मिलती है कुछ, ये है कुछ इस तरह की वैल्यू। तो अब आप इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर जब लेंगे तो जब भी आप ग्रेटेस्ट इंटीजर ज़ीरो की वैल्यू इसका लेते हैं तो वैल्यू ज़ीरो आती है। जब ज़ीरो से कोई बड़ी वैल्यू लेते हैं जैसे one point zero point nine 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 तब भी वैल्यू ज़ीरो आती है। लेकिन जैसे ही वन लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर वन भी आएगा, यहाँ पर कहीं बीच में वन भी तो होगा, वन लेंगे तो वैल्यू वन आ जाएगी। लेकिन जैसे ही वन से कोई बड़ी वैल्यू लेते हैं one point two three point nine one point nine something कुछ भी, तो वैल्यू वन ही आती है। तो इसका जो range हो जाएगा, इसकी range भी आ जाएगी ज़ीरो से वन, केवल दो वैल्यूज़, ये इस फंक्शन की जो हो जाएगी range हो जाएगी। अब इसका लास्ट वाला देखते हैं जो पार्ट था, कुछ इस तरह से था कि ये जो फंक्शन दिया था अब हमें इसकी domain और range find out करनी थी, domain क्या होगी और range क्या होगी। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक्स के टर्म में है, हमें tan x की क्या क्या वैल्यूज हम लोग रख सकते हैं। tan x में आप यहाँ पर देख रहे हैं पाई बाई टू पर ये वैल्यू इनफाइनाइट को मिलती है, यहाँ पर प्लस इनफाइनाइट जस्ट लेफ्ट में और राइट में माइनस इनफाइनाइट। तो यहाँ पर हम लोग पाई बाई टू वाली वैल्यूज़ कोई नहीं रख सकते, मतलब इसमें domain में जो आप ऑल रियल वैल्यूज़ रख सकते हैं एक्सेप्ट पाई बाई टू वाली वैल्यूज़ को। तो अगर इसका जनरल फॉर्म लिखना चाहें जैसे pi by two, three pi by two, five pi by two, तो इसको कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, टू एन प्लस वन और n belongs to Z. N की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, minus one, minus two, minus three, zero, one, two, three, ठीक है। ये कुछ इस तरह की हो जाएगी रियल वैल्यूज़ इसकी। तो इसकी जब हम लोग domain लिखेंगे तो ये हो जाएगी domain belongs to all real values except this two n plus one pi by two n belongs to Z. N Z का मतलब क्या, zero one two three, minus one minus two minus three anything, ठीक है, पॉजिटिव इंटीजर, निगेटिव इंटीजर या न्यूट्रल इंटीजर। अब इस function की range देख लेते हैं, range क्या होगी। Range के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसकी वैल्यू हमें पता है कि इसकी वैल्यू, अ, जो हमने graph बनाया था माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट तक कोई भी वैल्यू मिलती है, ठीक है, माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट तक इसकी कोई भी वैल्यू मिलती है, क्योंकि इसका graph आप देख रहे थे ऐसे ही तो कुछ बन रहा था। यहाँ पर माइनस इनफाइनाइट है और यहाँ पर प्लस इनफाइनाइट है, इसका graph यही रिपीट करता जाता है, तो माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट तो कोई भी वैल्यू मिलती है। तो जब भी आप fractional function में माइनस इनफाइनाइट से लेकर के प्लस इनफाइनाइट तक कोई भी वैल्यू रखते हैं इसके बीच में, तो क्या वैल्यू आती है, ज़ीरो से वन ही तो आती, तो इसकी जो range आ जाएगी वो नॉर्मली आ जाएगी ज़ीरो से वन, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, यहाँ पर दिया गया है, अ, साइन एक्स fractional function में plus cos x fractional function equals to two, और हमें इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस बताने हैं कि एक्स की क्या वैल्यूज़ मिलेंगी, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे, अ, यहाँ पर आपको पता है कि जब भी कोई fractional function में वैल्यू दी होती है इसकी वैल्यू क्या मिलती है, ज़ीरो से वन के बीच में मिलती है, इसकी भी वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में मिलेगी। और वैसे भी जो साइन एक्स होता है, साइन एक्स की जो range आती है वो क्या आती है, माइनस वन से लेकर के वन तक, यहाँ पर इस तरह का, अ, जो है ब्रैकेट रहेगा। सेम एज जो कॉस एक्स की वैल्यू होती है ये भी माइनस वन से लेकर के वन तक। तो जब भी आप माइनस वन से लेकर के वन तक की कोई भी वैल्यू रखेंगे तब भी वैल्यू ज़ीरो से वन तक ही आएगी, मतलब इन दोनों को मिला भी दें तो क्या आएगी, वैल्यू ज़ीरो आएगी मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू टू आएगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं ओपन ब्रैकेट लगा हुआ है, मतलब टू मिलता नहीं, टू के जस्ट नीचे वाली वैल्यू इसकी मिलती है। यहाँ पर लिखा हुआ है टू, तो ऐसा कोई पॉइंट होगा ही नहीं जहाँ पर इसकी वैल्यू टू मिलेगी। तो इसके लिए लिखेंगे हम लोग no solution for this equation. अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख, इसी से रिलेटेड, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है सेम एज function यही है, प्लस और इक्वल्स टू लिखा गया है ज़ीरो। यहाँ पर हमें पता है, देखिए हमने यहाँ पर टोटल सेम है जो किया था, यहाँ पर क्या वैल्यू मिल रही थी, ज़ीरो से टू, तो ज़ीरो तो मिल ही रहा है। तो हम बस उस पॉइंट को पता करना है कि एक्स की किस किस वैल्यू पर ये ज़ीरो मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं माइनस वन से वन तक वैल्यू मिलती है, इसकी वैल्यू माइनस वन से वन तक मिलती है, ज़ीरो भी बीच में कहीं मिलेगा। तो साइन एक्स की वैल्यू ज़ीरो कब आती है? अगर आप साइन एक्स का ग्राफ देखें, साइन एक्स का ग्राफ कुछ इस तरह बनता है, ज़ीरो pi two pi three pi. जब भी पाई के मल्टीपल में कोई वैल्यू दी होती है पाई के टर्म में, तो उस पर इसकी वैल्यू ज़ीरो आती है, मतलब एक्स की क्या वैल्यू आएगी, एन पाई। अगर जनरल में लिखना चाहें एन की कोई भी वैल्यू रख सकते हैं आप, एन बिलोंग्स टू जेड। तो ये तो साइन एक्स के लिए हो गया। अब अगर कॉस एक्स का आप ग्राफ देखें, कॉस एक्स का ग्राफ कुछ इस तरह जाता है, यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर पाई बाई टू, यहाँ पर थ्री पाई बाई टू। इसके लिए आप क्या देख रहे हैं, जब भी पाई का ऑड मल्टीपल होता है पाई बाई टू का, जैसे वन थ्री फाइव सेवन, तो उसके लिए हमें वैल्यू ज़ीरो मिलती है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पाई बाई टू और two n plus one, n belongs to also Z. तो ये जो होगी ये एक्स की वैल्यू होगी, मतलब कि हमें जब एक्स की ये वैल्यू रखनी पड़ेगी तभी हमें इसकी वैल्यू ज़ीरो मिलेगी। तो इसके लिए जो सोल्यूशन हो जाएगा, एक्स की जो वैल्यू आएगी वो आएगी केवल दो वैल्यूज़, एन पाई और two n plus one, sorry ये इस तरह से पाई बाई टू और n belongs to Z, zero या फिर प्लस इंटीजर वाले या फिर माइनस इंटीजर वाले। तो ये इस तरह का हो गया। अब थोड़ा सा और इसमें एक वेरिएशन देखते हैं। तो यहाँ पर ये नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरह का है। हमने यहाँ पर पता किया इसकी वैल्यू क्या आती थी, ज़ीरो आती थी और टू से टू तक आती थी, और हमें इन इस इक्वेशन का हमें सोल्यूशन चाहिए जब ज़ीरो आ रही है वैल्यू। तो इन दोनों के लिए हमने निकाला था कि जब वैल्यू ज़ीरो आएगी तो केवल इन दोनों पॉइंट्स पर आएगी, एन पाई और two n plus one pi by two. और उसके बाद ये भी वैल्यू हमें इंक्लूड करनी है इसमें, तो ये ये तो ज़ीरो होगा इन दोनों पॉइंट्स पर केवल, और एक्स केवल ज़ीरो होगा केवल एक पॉइंट पर, वो पॉइंट क्या होगा, ज़ीरो होगा। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखिए हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है। आ, हमने आ, हमने इसके पहले वाले क्वेश्चन में क्या देखा था, ये दो दोनों कॉम्बिनेशन होता है, इसकी वैल्यू क्या आती है, आ, या तो ज़ीरो आती है या फिर टू से बीच में कोई भी वैल्यू आती है। तो हमें ज़ीरो चाहिए केवल, जब इसकी वैल्यू ज़ीरो हो रही हो। हमें क्या पता है इसकी वैल्यू माइनस वन से लेकर के वन के बीच में होती है कुछ भी, और या फिर इसकी भी वैल्यू माइनस वन से लेकर के वन तक के बीच में होती है कुछ भी। तो ये जो fractional function होता है, जब भी ये वैल्यू माइनस वन पाएगा, वन पाएगा या ज़ीरो पाएगा, सेम एज यहाँ पर माइनस वन या ज़ीरो या वन पाएगा, तब इसकी वैल्यू अल्टरनेट ज़ीरो ही हो जाएगी, अल्टीमेटली ज़ीरो ही हो जाएगी। जैसे यहाँ पर आप जैसे माइनस वन का फ्रैक्शन लेते हैं तब भी ज़ीरो आती है वैल्यू, प्लस वन का लेते हैं फ्रैक्शन तब भी वैल्यू ज़ीरो आती है, ज़ीरो लेते हैं तब भी ज़ीरो आती है। तो बस हमें ये पॉइंट्स पते करने हैं कि साइन एक्स की वैल्यू किस पॉइंट पर माइनस वन आती है, प्लस वन आती है और ज़ीरो आती है। ठीक है, तो हम इसका ग्राफ देख लेते हैं। हम देखते हैं इसका ग्राफ कुछ इस तरह से बनता है। यहाँ पर ज़ीरो, ये पाई पाई होता है और यहाँ पर बीच में जो है पाई बाई टू, यहाँ पर थ्री पाई बाई टू और यहाँ पर टू पाई। तो इसकी वैल्यू हम लोग क्या ले सकते हैं, जब इसकी वैल्यू ज़ीरो हो, पाई बाई टू हो, ठीक है, पाई हो या थ्री पाई बाई टू हो। तो अब इसको थोड़ा सा जनरल फॉर्म में लिख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर अगर आप पाई बाई टू इधर भी लिख दें तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, टू पाई बाई टू, मतलब इसका जो जनरल होगा फार्मूला वो कुछ इस तरह से होगा, एन पाई बाई टू, आप एन की वैल्यू कुछ भी रखें, minus one plus one zero one plus one plus two plus three anything. तो ये जो होगी एक्स की वैल्यू, इस पर इसकी वैल्यू साइन एक्स वाले की वैल्यू ऑलवेज भी ज़ीरो आएगी, ये केवल इसके लिए। और नेक्स्ट अब कॉस एक्स के लिए देख लेते हैं, कॉस एक्स का ग्राफ कुछ इस तरह से बनता है, जहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर हमें क्या निकालना है, जब भी वैल्यू माइनस वन आए प्लस वन आए या ज़ीरो आए, ये हमने पॉइंट्स खोजे थे यहाँ पर सेम एस, यहाँ पर कुछ इस तरह से कर देते हैं, यहाँ पर वैल्यू माइनस वन होती है, यहाँ पर प्लस वन होती है, ठीक है, और यहाँ पर ज़ीरो है, ज़ीरो पर तो ज़ीरो ही होती है इसकी वैल्यू। और जैसे ही पाई बाई टू रखते हैं तब भी ज़ीरो पर माइनस वन होती है, सॉरी ये प्लस वन है और ये माइनस वन है, ज़ीरो पर वैल्यू प्लस वन होती है, पाई बाई टू पे वैल्यू ज़ीरो होती है, यहाँ पर थ्री पाई बाई टू पे वैल्यू माइनस वन आ जाती है। तो सेम एज आप यहाँ पर भी देख रहे हैं, इसमें भी अगर हम लोग पाई बाई टू क्या क्या वैल्यू लिखेंगे, zero pi by two, three pi by two, और यहाँ पर जो है ये जो वैल्यू है ये है पाई, और यहाँ पर ये है थ्री पाई बाई टू और ये है टू पाई, तो zero pi by two, pi, three pi by two, two pi. तो इसको थोड़ा जनरल फॉर्म में लिखना चाहें अगर, pi by two, two pi by two, three pi by two, four pi by two, मतलब क्या है सेम एज यहाँ पर भी वही एन पाई बाई टू ही। तो इसका जो सोल्यूशन निकलेगा वो आएगा x belongs to n pi by two, n belongs to Z. Overall जो सोल्यूशन निकलेगा वो कुछ इस तरह से होगा। अब इसी क्वेश्चन में थोड़ा सा एक और वेरिएशन देख लेते हैं। तो हमें नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है x plus fractional function of sine x plus fractional function of cos x equals to zero. तो हमें ये पता है कि इस कॉम्बिनेशन की जो वैल्यू आएगी आल टोटल वो आएगी ज़ीरो से लेकर के टू के बीच में, और वो भी इंटरवल हमने क्या निकाला था, x belongs to n pi और एन बिलोंग्स टू जेड। और यहाँ पर क्या आया था, यहाँ पर आया था इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू हम लोग ज़ीरो, इसकी वैल्यू भी ज़ीरो लेने हैं ताकि तीनों कॉम्बिनेशन में जब वैल्यू बने तो वो ज़ीरो हो, तो इसकी वैल्यू भी ज़ीरो। तो अब इन दोनों में जो कॉमन होगा, अब इसकी वैल्यू क्या क्या हो सकती थी, सॉरी यहाँ पर ये पाई बाई टू था, तो तो इन दोनों में कॉमन वैल्यू लेनी है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ज़ीरो हो सकता है या फिर pi by two, two pi by two, three pi by two, same as यहाँ पर भी माइनस में पाई बाई टू, माइनस में minus two pi by two, ऐसे ऐसे ये पूरा माइनस इनफाइनाइट तक चलता है, यहाँ पर ये प्लस इनफाइनाइट तक। और ये इसकी केवल ज़ीरो पे एक्सेप्ट करेगा तब ज़ीरो होगा, तो इन दोनों में जो तो कॉमन होगा वो केवल ज़ीरो ही तो है, आप देख रहे हैं ज़ीरो ही तो कॉमन है। तो इस इक्वेशन के लिए जो हमें एक्स की वैल्यूज़ मिलेगी वो आएगी हमें केवल ज़ीरो।
मतलब जब हम x की वैल्यू जो है x belongs to लिखेंगे, केवल एक वैल्यू वो होगी ज़ीरो। जब हम ज़ीरो रखेंगे तब ये फंक्शन ज़ीरो आएगा, तो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस वन होगी और वो होगा ज़ीरो। तो अब यहाँ पर वीडियो को एंड करते हैं और नेक्स्ट videos में नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ेंगे।